रानी माँ और सुनंदा जी इस इंतज़ार में बैठी थी। आज निधि उन्हें अपने जीवन की सारी सच्चाई बताने वाली थी। निधि भी अपने मन को कड़ा करते हुए रानी माँ और सुनंदा जी को अपने जीवन की पिछली सारी बातें, कार्तिक के साथ किस परिस्थितियों में विवाह हुआ और फिर अचानक से कैसे परिस्थितियाँ बदलने लगी जिनके कारण निधि को घर छोड़ने का फैसला करना पड़ा। अपनी कहानी सुनाते वक्त पल पल निधि के चेहरे की दशा बदल रही थी। निधि के चेहरे पर तकलीफ़ की लकीरें देखकर सुनंदा जी और रानी माँ दोनों को तकलीफ़ पहुँच रही थी। दोनों मन ही मन अपनी बच्ची के लिए दुखी हो रही थी। उन्हें इस बात का अफसोस हो रहा था कि इस छोटी सी उम्र में इस मासूम बच्ची ने कितनी तकलीफ़ें देख ली। पहले माँ का साया सिर से उठ गया, फिर पिता के प्रेम के लिए जीवन भर तरस गई। सौतेली माँ डायन का रूप थी। तमाम दुखों को झेलने के बाद कम से कम ईश्वर ने कार्तिक के रूप में एक बहुत ही प्यारा तोहफा निधि के जीवन में दिया, लेकिन वो भी विकट परिस्थितियों के भेंट चढ़ गया। भले ही निधि इस बच्चे को अपने पवित्र प्रेम की निशानी समझकर जन्म देना चाहती है, लेकिन सुनंदा जी और रानी माँ को ये बात भली भांति पता थी कि आगे चलकर सिंगल मदर के तौर पर निधि को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। बिना पिता के नाम के इस समाज में बच्चे को बहुत से अपमान सहने पड़ते हैं। निधि इस वक्त अपने जीवन में आने वाली इस खुशी के लिए जो तैयारी कर रही है, क्या आगे वो परिस्थितियों के हिसाब से अपने बच्चे को और अपने बच्चे को समाज के तानों से बचा पाएगी? लेकिन इस वक्त वो निधि की खुशियों को कम नहीं करना चाहती थी, इसीलिए दोनों निधि को गले लगाते हुए उसे ढेर सारा आशीर्वाद देते हुए कहती हैं कि तुम्हारी इन खुशी में हम भी शामिल हैं। जब कभी भी हमारी ज़रूरत पड़ी बेहिचक होकर हमसे बात कर सकती हैं। हम हर वक्त आपकी मदद के लिए तैयार हैं। ईश्वर करे कि आपका बच्चा स्वस्थ और सुंदर पैदा हो। हम भी उसे अपनी गोद में लेने के लिए तरस रहे हैं। आखिर हमारा भी तो प्रमोशन होगा, हम भी रानी माँ से नानी माँ बन जाएंगी। क्यों सुनंदा, ठीक कह रही हैं ना? हाँ बिल्कुल ठीक कह रही हैं आप। हमें भी निधि के बच्चे का उतना ही इंतज़ार है जितना निधि को। आखिर इतनी तकलीफ़ और दुखों को झेलने के बाद हमारी सी फूल हमारी फूल सी बच्ची के जीवन में ये खुशी के पल तो आए जो हमारे लिए अनमोल हैं। हमारा आशीर्वाद है कि वो हमारी बच्ची के जीवन में खुशियाँ ही खुशियाँ रहे, किसी की बुरी नज़र की छाया इस पर ना पड़ने पाए। सुनंदा साहिल निधि को एन जी सुबह साहिल निधि को एनजीओ के लिए तैयार होकर जाते हुए देख कर कहते हैं कि अब आपकी तबीयत कैसी है, अगर आप चाहें तो मेरे साथ चल सकती हैं, मैं भी वहीं जा रहा हूँ। आज न जाने क्यों निधि का नज़रिया साहिल के लिए थोड़ा बदल गया था। जिस तरह से वो पहले साहिल से बात करने से परहेज करती थी, अब ऐसा नहीं था। जब से साहिल ने इंसानियत के नाते उसको हॉस्पिटल ले जाकर उसकी मदद की थी, तब से वो साहिल से नॉर्मल बिहेवियर करने लगी थी। इसीलिए आज साहिल के कहने पर वो उनके साथ एनजीओ के लिए चली जाती है। एनजीओ के बच्चे निधि को अपने पास पाकर बहुत खुश होते हैं। निधि भी उन बच्चों के रूप में आज अपने अजन्मे बच्चे की परछाई को महसूस कर पा रही थी। वो कल के लाए हुए खिलौनों में से कुछ खिलौने यहाँ के बच्चों के लिए भी साथ लाई थी, जिन्हें वो बारी बारी से बच्चों में वितरित कर रही थी। बच्चे भी निधि के हाथों खिलौनों को पाकर खुश होकर अपने अपने खिलौनों के साथ खेल रहे थे, जिसे देखकर निधि को आत्मिक शांति महसूस हो रही थी। और इस तरह से निधि को खुश देखकर दूर खड़े साहिल को भी सुकून मिल रहा था, क्योंकि अब से पहले जब भी साहिल ने निधि को देखा था, निधि के चेहरे पर एक उदासी अपना डेरा जमाए रखती थी। साहिल भले ही निधि के बिहेवियर को उनकी अकड़ समझ रहे थे, लेकिन धीरे धीरे निधि के साथ रहने के उपरांत उन्हें ये बात समझ में आ गई थी कि निधि हर किसी से जल्दी घुल मिल नहीं पाती है, इसीलिए सामने वाले को उन्हें समझने में गलतफहमी हो जाती है। और शायद यही गलतफहमी शुरू शुरू में साहिल को भी हो गई थी, लेकिन अब निधि के साथ काम करके साहिल को निधि के अंदर एक खूबसूरत और कोमल छवि नज़र आ रही थी, जो उन्हें बार बार निधि की तरफ आकर्षित कर रही थी। लेकिन निधि के बनाए दायरे को लांघना इतना आसान भी नहीं था। साहिल कितनी भी कोशिश करे निधि से दोस्ती बनाने की, लेकिन निधि के सामान्य व्यवहार के कारण वो अपने कदम आगे नहीं बढ़ा पाते थे। आज निधि घर आकर काफ़ी खुश थी। आज उसका मन काफ़ी हल्का महसूस हो रहा था, क्योंकि आज उन्होंने अपने दिल की बात सुनंदा जी और रानी माँ को बताई थी। अब उन्हें अपनी ज़िंदगी से किसी भी तरह का शिकवा शिकायत नहीं था। वो अपने आज को अपने अजन्मे बच्चे के साथ खुशियों के बीच बिताना चाहती थी, जिसकी तैयारी उन्होंने शुरू कर दी थी। हर रात वो अपने बच्चे को उसके पिता के बातें ज़रूर करवाती और इस बीच अपने दिन भर की दिनचर्या के बारे में भी वो कार्तिक से बातें किया करती थी। उन पलों में उन्हें ऐसा महसूस होता था कि कार्तिक सचमुच उसकी बातें सुन रहे हैं। आज कार्तिक दीपावली सॉरी आज कार्तिक दीपाली के हॉस्पिटल में उनसे मिलने हुए मिलने आए हुए थे। कार्तिक की हालत देखकर बार बार दीपाली का मन उन्हें धिक्कार रहा था, कि क्या वो अपने दोस्त से उसके जीवन की सबसे महत्वपूर्ण बात छुपानी चाहिए या नहीं। वहीं दूसरी तरफ दिमाग ऐसा करने से रोक रहा था, कहीं ऐसा ना हो कि सच जानने के बाद कार्तिक और भी ज़्यादा दुखी हो जाए, क्योंकि अब तक वो कार्तिक में निधि के वापस लौटने का इंतज़ार कर रहे हैं। लेकिन जब उन्हें ये बात पता चलेगी कि निधि उन्हें छोड़कर अपने जीवन में आगे बढ़ चुकी है तो शायद कार्तिक ये सदमा बर्दाश्त ना कर पाएँ और हो सकता है अपने आप को नुकसान पहुंचा लें। कार्तिक की दोस्त डॉक्टर दीपाली अपने मन का गिल्ट दूर करने के लिए कार्तिक को समझाते हुए कहती हैं कि कार्तिक, तुमने तो अपने आप को निधि के जाने के बाद रोक रखा है, लेकिन अगर निधि अपने जीवन में आगे बढ़ चुकी होगी तो आखिर कब तक तुम उनके इंतज़ार में इस तरह अपने जीवन को बांध कर रखना चाहते हो? तुम्हें नहीं लगता कि तुम्हारे अलावा तुम्हारे इस जीवन पर तुम्हारी माँ का भी उतना अधिकार है? फिर तुम अपने दुख में उनको क्यों बेवजह तकलीफ़ पहुंचा रहे हो? भले ही वो तुमसे कुछ नहीं कहती हैं, लेकिन एक माँ होने के नाते अपने इकलौते बेटे को लेकर उनके दिल में भी बहुत से अरमान होंगे, जिनका ख्याल उन्होंने तुम्हारे जन्म लेते ही देखना शुरू कर दिया होगा। और आज जब उन्हें पूरा करने का समय आया तो तुम अपने दायरे में बंद उन्हें फिर से तकलीफ़ पहुंचा रहे हो। भले ही इस वक्त तुम्हें मेरी बातें सही ना लगें कार्तिक, लेकिन कभी अकेले में मेरी बातों पे गौर करना, जब तुम्हें पता चलेगा तुम अपने साथ साथ एक माँ के दिल को भी तकलीफ़ पहुंचा रहे हो। कार्तिक डॉक्टर दीपाली की बातों को बड़ी गंभीरता से सुन रहे थे और उन्हें डॉक्टर दीपाली की बातें सच ही लग रही थी, क्योंकि सचमुच उन्होंने अपने दुख में इस तरह से अपने आप को डुबो लिया था कि उन्हें अपनी माँ के जज्बातों की कोई फ़िक्र ही नहीं रह गई थी। लेकिन वो अपने दिल के हाथों मजबूर थे, क्योंकि निधि के अलावा उनके जीवन में किसी और के लिए स्थान ही नहीं बचा था। फिर वो किस तरह से किसी और लड़की को लाकर उसे तकलीफ़ में डाल सकते थे। कुछ देर की आपसी बातचीत के बाद कार्तिक दीपाली से विदा लेकर घर पहुंचते हैं। आज समय से कार्तिक को घर पहुंचा हुआ देखकर यशोदा जी उन्हें अपने पास बिठाते हुए समझाती हैं कि कार्तिक, हम सोच रहे हैं कि अब हम गांव चले जाएं। गांव पर भी हमारी पुश्तैनी ज़मीन जायदाद को संभालने वाला कोई नहीं है। इस बार तो हम तुम्हारे पास काफ़ी दिनों के लिए रुक गए और जब तुमने अपने बारे में फ़ैसला ले ही लिया तो फिर अब हमें लगता है कि हमारा यहाँ कोई काम नहीं है, अब हमें गांव लौट जाना चाहिए।
आखिर वहाँ की देखभाल के लिए भी तो कोई होना चाहिए जो हमारे ना रहने से बिखर रहा है। दीवा दीपाली की बातों को सुनने के बाद माँ की बातें इस समय कार्तिक को तकलीफ़ पहुँचा रही थी। वो मन ही मन सोच रहे थे कि मैंने न चाहते हुए भी अपनी माँ को कितनी तकलीफ़ में डाल दिया है। भले ही माँ खुलकर मुझसे कुछ कहना नहीं चाहती हैं, लेकिन उन्हें भी अपने परिवार और वंशबेल की चिंता सता रही है। कार्तिक माँ के हाथों को अपने हाथों में लेते हुए माँ की गोद में सिर रख कर लेट जाते हैं और कुछ देर की चुप्पी के बाद कहते हैं कि माँ, मैं आपका कसूरवार हूँ। मैंने एक बेटा होने का कोई भी उत्तरदायित्व तो नहीं निभाया। मैं आपका अच्छा बेटा नहीं बन सका, इसके लिए मुझे माफ़ कर दीजिए। लेकिन पिछले कुछ दिनों में मेरे जीवन में जो कुछ भी घटित हुआ है, आप उन सभी परिस्थितियों से पूर्णतः वाकिफ़ हैं। इसीलिए मुझे थोड़ा समय चाहिए। हो सकता है मैं अपने आप को बदल सकूँ और आपके अधूरे अरमान को पूरा कर सकूँ जो हर माँ अपने बच्चे के लिए देखती है। यशोदा जी नम आँखों से कार्तिक के बालों में हाथ फिराते हुए कहती हैं कि मैं सब जानती हूँ बेटा, मैंने सब कुछ अपनी आँखों से देखा है। मैं हर रोज़ ईश्वर के सामने प्रार्थना करती हूँ कि निधि फिर से तुम्हारे जीवन में वापस आ जाए, लेकिन क्या करूँ, एक माँ का दिल कभी भी अपने बच्चों को ऐसे दुखी नहीं देख सकता है। जिस तरह से तुम निधि के गम में अपने आप को तकलीफ़ पहुँचा रहे हो, मुझे भी ये देखकर तकलीफ़ होती है। मुझे लगता है कि हमें आनंद की बातों को ध्यान में रखकर एक बार निधि के बारे में अपने स्तर से पता लगाना चाहिए। हो सकता है आमने सामने बात करने से तुम दोनों की गलतफहमी दूर हो जाए, क्योंकि जिस दिन निधि पार्टी के बाद फार्म हाउस से लौट कर आई थी, वो अपने रिश्ते को लेकर काफ़ी खुश थी। उनके चेहरे पे मैंने तुम्हारे लिए जो प्रेम और अपनापन देखा था, वो एक पत्नी के चेहरे पे दिखाई देता है। माँ की बातों को सुनकर कार्तिक को उस रात निधि के साथ बिताए हुए हर पल याद आने लगते हैं। कमरे में आकर अपनी शादी की फ़ोटो के सामने बैठकर कार्तिक निधि के चेहरे को अपने हाथों में समेटते हुए पूछते हैं कि मुझे इस हालत में छोड़कर कहाँ चली गई, कम से कम एक मौका तो दिया होता मुझे मेरी बात कहने के लिए। निधि अपने आने वाली संतान के बारे में सोचकर काफ़ी उत्साहित थी। आज डॉक्टर दीपाली के पास चेकअप के लिए जाना था। निधि ने पहले ही डॉक्टर दीपाली से अपॉइंटमेंट ले लिया था। शाम को एनजीओ से आते वक्त निधि डॉक्टर दीपाली के क्लिनिक पे पहुंच जाती है। दीपाली चेकअप के दौरान निधि से उसके वर्तमान में क्या चल रहा है उस बारे में जानना चाहती थी, लेकिन शुरुआत कैसे करें, इस उलझन के कारण वो अपनी बात को शुरू नहीं कर पा रही थी। कुछ देर की जद्दोजहद के बाद आखिरकार दीपाली निधि से पूछती हैं कि निधि, एक दोस्त होने के नाते मैं जानना चाहती हूँ कि तुम दोनों के बीच ऐसा क्या हुआ था जिसके कारण तुम्हें इतना बड़ा फैसला लेना पड़ा। पार्टी वाली रात तो सब कुछ ठीक चल रहा था, फिर अचानक से ऐसा क्या हुआ जो तुम दोनों अलग हो गए? निधि अपने पास्ट के बारे में दीपाली से कोई बात नहीं करना चाहती थी, इसीलिए सिरे से बातों को खारिज करते हुए कहती है कि जो बीत गया मैं उसके बारे में कोई बात नहीं करना चाहती। अब आगे जो मेरे जीवन में खुशियाँ आने वाली हैं बस मैं उनमें ही खुश रहना चाहती हूँ। मेरी डॉक्टर होने के नाते मेरे जीवन में आगे जो खुशियाँ आने वाली हैं उनके बारे में आप मुझके मुझसे डिस्कस कर सकती हैं, लेकिन पीछे अतीत में क्या छूट गया है मैं उस बारे में कोई बात करके अपने आने वाली खुशियों को कम नहीं करना चाहती। डॉक्टर दीपाली निधि के इनकार को भली भांति समझ गई थी, इसीलिए उन्होंने दोबारा कोई क्वेश्चन ना करना ही ठीक समझा। रानी माँ आज बहुत खुश थी। सुनंदा जी को बुलाकर कहती हैं, सुनंदा, हम अपनी बेटी के लिए बहुत खुश हैं और चाहते हैं कि अपनी बेटी की खुशियों को हम परिवार सहित सेलिब्रेट करें। क्या इस काम में तुम मेरी मदद करोगी? हम चाहते हैं कि इस महल में निधि के होने वाले बच्चे की आने की खुशी में हम एक शानदार समारोह करें जिसमें कुछ खास पारिवारिक सदस्य और जान पहचान वालों को बुलाया जाए। हम ये भी चाहते हैं कि इस जलसे में निधि को हम अपनी बेटी के तौर पर सबसे परिचित करवाएं, ताकि निधि के मन में जो हमारे रिश्ते को लेकर झिझक है वो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाए। रानी माँ, मुझे इस समारोह से कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन आप तो निधि के स्वभाव को जानती हैं, वो इस तरह की भीड़ भाड़ और शोर शराबे वाली पार्टियों में पार्टियों से किस तरह दूर भागती है। मुझे नहीं लगता कि वो इन सब के लिए इतनी जल्दी तैयार होगी। माँ होने के नाते तुम एक कोशिश तो कर सकती हो। क्या तुम नहीं चाहती कि इतने दिनों बाद निधि के जीवन में आई खुशी को हम अपने प्रयासों से दुगना कर दें? जी बिल्कुल, मैं भी चाहती हूँ कि मेरी बेटी हमेशा ऐसे ही हंसती मुस्कुराती रहे, लेकिन मैं उसके स्वभाव से भी परिचित हूँ। अब तक जितना मैंने उनको जाना है उस हिसाब से इस कार्य के लिए उन्हें मनाना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन फिर भी मैं कोशिश ज़रूर करूँगी और हो सकता है अपने आने वाले बच्चे की खुशी के लिए बात मान जाए। हाँ बिल्कुल, मैं भी यही सोच रही हूँ। तुम एक बार निधि से इस बारे में बात करो। सुनंदा माँ घर आकर निधि से बात करने की कोशिश करते हुए कहती हैं कि निधि, रानी माँ चाहती हैं तुम्हारे होने वाले बच्चे के आने की खुशी में एक समारोह किया जाए, लेकिन वो इस बारे में तुम्हारी इच्छा भी जानना चाहती हैं। लेकिन आप तो जानती हैं इस तरह की शोर शराबे वाली पार्टियाँ बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती हैं। और दूसरी बात कि मैं ये भी नहीं चाहती कि मेरी वजह से रानी माँ को किसी तरह की परेशानी हो। उन्होंने मुझे अपनी बेटी के तौर पर जो प्यार और इज्जत दी है, मैं उसके लिए उनके जीवन भर एहसानमंद रहूँगी। निधि, ऐसी बात नहीं है, रानी माँ ने इन सब बातों का ध्यान रखा है। उन्होंने कहा है कि इस पार्टी में सिर्फ पारिवारिक लोग और कुछ जान पहचान के लोग ही शामिल होंगे। वो तो बस तुम्हारे आने वाले बच्चे की खुशी में पार्टी देना चाहती हैं और मुझे नहीं लगता कि इस मामले में एक माँ होने के नाते तुम्हें कोई आपत्ति होनी चाहिए, लेकिन फिर भी तुम्हारी जैसी इच्छा हो हमें बता सकती हो। इस वक्त हम तुम्हारी इच्छा के विरुद्ध कुछ नहीं करना चाहते हैं। सुनंदा माँ की नाराज़गी देखकर निधि चुप हो जाती है और महल में हो रही तैयारियों को देखने लगती है। रानी माँ और सुनंदा जी ने मिलकर बच्चे के आने की खुशी में घर में साज सजावट से लेकर खान पान तक की सारी जिम्मेदारियों को स्वयं निरीक्षण कर रही थी। उन्होंने अपने खास लोगों को आने के लिए आमंत्रित भी कर दिया था, जिसमें डॉक्टर दीपाली भी शामिल थी। निधि की गोद भराई की रस्म के बारे में जानकर दीपाली के मन में कार्तिक के लिए सहानुभूति महसूस होने लगती है। वो मन ही मन सोचती हैं कि कार्तिक अब तक निधि के इंतज़ार में वहीं खड़े हैं, लेकिन निधि अपने जीवन में कितना आगे बढ़ चुकी है। अब उनका कार्तिक के जीवन में वापस आना नामुमकिन है और ये बात कार्तिक को भी समझना होगा। दीपाली को आज एक बड़ी सर्जरी करनी थी, इसीलिए वो इस समय इन बातों को दिमाग में रखकर अपने दिमाग को उलझन में नहीं डलना चाहती थी, इसीलिए निमंत्रण पत्र टेबल पर रख कर चली जाती है। कार्तिक के जीवन से निधि के चले जाने के बाद कार्तिक का निधि के साथ किए गए दुर्व्यवहार के कारण मन में उत्पन्न गिल्ट की वजह से इन दिनों अधिक स्ट्रेस लेने की वजह से दिन ब दिन उनके स्वास्थ्य में गिरावट आ रही थी, जिसे देखकर यशोदा माँ को काफ़ी तक काफ़ी तकलीफ़ हो रही थी। इस वक्त कार्तिक जिन हालातों से गुजर रहे थे, यशोदा माँ ये बात तो भली भांति जानती थी कि वो अपने स्वास्थ्य के प्रति लापरवाह हो गए हैं, इसीलिए परेशान होकर यशोदा माँ ने खुद ही उनके स्वास्थ्य परीक्षण करवाने की बात कही।
कार्तिक यशोदा माँ की बातों को नकार नहीं सकते थे, इसीलिए ना चाहते हुए भी अपने दोस्त डॉक्टर दीपाली की इस विषय में सलाह मशवरा करके एक बार अपना स्वास्थ्य निरीक्षण करवाना ही ठीक समझा। दीपाली भी कार्तिक की हालत से वाकिफ़ थी, इसीलिए उन्होंने भी इस परीक्षण के लिए उन्हें अपने ही हॉस्पिटल में आने के लिए कहा, क्योंकि वो भी चाहती थी कि उनकी देखभाल में ही उनका परीक्षण हो। आज उसी स्वास्थ्य निरीक्षण सॉरी आज उसी स्वास्थ्य परीक्षण की रिपोर्ट लेने के लिए कार्तिक को डॉक्टर दीपाली के हॉस्पिटल जाना था। डॉक्टर दीपाली अभी अभी एक सर्जरी से खाली होकर कैबिन में फ्रेश होने के लिए आई थी। तभी नर्स ने निधि की प्रेगनेंट प्रेगनेंसी रिपोर्ट लाकर दिखाते हुए पूछा कि मैडम, इसे कहाँ रखना है? थकी होने के कारण डॉक्टर दीपाली ने रिपोर्ट टेबल पर रखकर नर्स को जाने के लिए कहा और खुद फ्रेश होने के लिए उस रूम चली गई। यशोदा माँ के बार बार याद दिलाने के बाद कार्तिक भी आज ऑफिस से लौटते समय डॉक्टर दीपाली के हॉस्पिटल में अपनी रिपोर्ट लेने के लिए पहुँच जाते हैं। रिसेप्शनिस्ट से पूछने के बाद वो सीधे डॉक्टर दीपाली के कैबिन में जाकर उनका इंतज़ार करने के बारे में सोचते हैं। इस वक्त डॉक्टर दीपाली अपने कैबिन में नहीं थी, इसीलिए कार्तिक अपनी बोरियत दूर करने के लिए टेबल पर रखी फाइल, टेबल पर रखी फाइलों की तरफ नज़र डालते हैं। निधि की रिपोर्ट पर नज़र पड़ते ही कुछ पल के लिए उनकी निगाहें ठहर जाती हैं और ना जाने क्यों बार बार मन में उस रिपोर्ट को जानने की अभिलाषा जगने लगी थी। लेकिन तभी डॉक्टर दीपाली फ्रेश होकर उस रूम से बाहर आती हैं और कार्तिक की निगाहों का अनुसरण करते हुए निधि की रिपोर्ट पर नज़र पड़ते ही हड़बड़ाते हुए वो रिपोर्ट टेबल की ड्रॉर में छुपा देती हैं। डॉक्टर दीपाली की अजीब सी हरकत को देखकर कार्तिक सहम जाते हैं। उन्हें अपनी गलती का एहसास होता है। वो कुछ देर पहले किए गए अपनी गलती के लिए डॉक्टर दीपाली से माफ़ी मांगते हैं और अपने दोस्त से अपने दिल की बात शेयर करते हुए कहते हैं कि ना जाने क्यों एक पल के लिए इस रिपोर्ट के ऊपर निधि का नाम देखकर मन में एक अनजानी सी जिज्ञासा उत्पन्न हो गई थी। निधि नाम मेरे जीवन का अभिन्न अंग बन गया है, जिसे मैं चाह कर भी भूल नहीं सकता। इस रिपोर्ट के ऊपर निधि का नाम पढ़कर मैं थोड़ी देर के लिए बहक गया था, जिसके लिए मैंने तुमसे माफ़ी भी मांगी है। खैर ये सब छोड़ो, तुम मुझे फटाफट मेरी रिपोर्ट दे दो, क्योंकि आज अगर मैं खाली हाथ गया तो माँ ना जाने मेरी क्या हालत करेंगी, इसका मुझे भी अनुमान नहीं है। दीपाली मुस्कुराते हुए कहती हैं कि तुम्हारे साथ यशोदा माँ बिल्कुल ठीक कहती हैं, तुम अपने स्वास्थ्य के प्रति इतने केयरलेस कब से होने लगे।
क्यों, रिपोर्ट में क्या कोई बड़ी बात पता चली है? अरे नहीं नहीं, ऐसी कोई ख़ास बात नहीं है, बस स्वास्थ्य के प्रति लापरवाही और अधिक से अधिक तनाव लेने के कारण जो प्रॉब्लम हुई है उसके लिए मैंने कुछ दवाएं सजेस्ट कर दी है, जिनको नियमित लेने और खान पान दिनचर्या में सुधार करने से सब कुछ ठीक हो जाएगा। ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है। दीपाली ने डॉक्टर होने के नाते कार्तिक का निरीक्षण भी करवाया और उनकी दवाओं और परहेज के बारे में भी उन्हें बताया, लेकिन एक दोस्त होने के नाते वो चाहती थी कि कार्तिक के मन का गिल्ट भी हमेशा के लिए निकल जाए और इसके लिए कार्तिक और निधि का आमना सामना होना ज़रूरी है। निधि की गोद भराई की रस्म के बारे में सोचकर दीपाली एक फैसला लेती हैं कि वो इस समारोह में कार्तिक को भी अपने साथ ले जाएंगी। हो सकता है निधि को जीवन में आगे बढ़ता हुआ देखकर कार्तिक अपने गिल्ट को भूलकर अपने लिए भी सही फैसला ले सके, और ये तब होगा जब कार्तिक मेरे साथ उस समारोह में शामिल होंगे। कार्तिक और निधि के जीवन में आगे क्या होने वाला है? क्या कार्तिक और निधि एक दूसरे के आमने सामने आने वाले हैं? ये समारोह दोनों को फिर से एक दूसरे के पास ले आएगा या हमेशा हमेशा के लिए दोनों को एक दूसरे से दूर हो जाए दोनों एक दूसरे से दूर हो जाएंगे? जानने के लिए आप प्लीज़ अनचाही दुल्हन कहानी को पढ़ते रहिएगा। मिलती हूँ इसके नेक्स्ट चैप्टर के साथ। प्लीज़ आप लोग जाने से पहले कहानी को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करते जाइएगा। दोस्तों के इस कहानी का केवल लास्ट चैप्टर आना बाकी है, उसके बाद फिर नई स्टोरी शुरू करूँगी। तो प्लीज़ आप लोग हमारे चैनल पर अपना प्यार देते रहिएगा।